जोर से पटाका भड़ जाए ना तो पाकिस्तान सफाई देता है कि साथ मेरा हाथ नहीं है क्योंकि से मालूम है ये निया भारत है और निया भारत छेडता नहीं है लेकिन अगर कोई छेड़ेगा तो उसको छोड़ता भी नहीं है भाइन और भाईयो इस नए भारत में विकास की जो यात्रा प्रारम्व किये वाद्भूत है दुनिया के लिए आस्करे का चिक आस्करे करने वाला है टू लेन, फोर लेन, सिक्स लेन, ट्वेल्वे लेन के हाईवे बन रहे है, एक्स्प्रेस हाईवे बन रहे है, एरपोर्ट बन रहे है, एम्स बन रहे है, आयटी, आयम, ट्रेन की नहीं नहीं सुब्द है, कहीं बंदे भारत ट्रेन, कहीं अम्रीत भारत ट्रेन, और कहीं बार नमो भारत ट्रेन के रूप में दुनिया की बेतरीन मॉडल ट्रेन की आधारत स्वयमी अपने याँ उसका प्रड़क्सन भी करता है और जन्ता जनादवन की यातायाद के लिए उपलब्द करवाता है हर घर नल के माध्यम से हर घर तक बाई पेजल की स्कीम और नल में सुद्ध पानी फ्लब्द करा करके लोगों को आरुख जिता की और अग्रसर क्या जा रहा है गरीबों के लिए भी बेर सारी युजनाएं दस वर्स मैं आपने देखे हूँगी अस्ट्री करों लोग देश के अंदर फ्री में रासन की सौगात प्राप्त कर रहे हैं मैं कहना चाहता हूँ लोगों से जो पाकिस्तान का रागल आपते हैं अरे थोड़ा सोचो एक भारत है मोदी जी के नित्रत्तों में 80 करों लोगों को फ्री में रासन दे रहा है और दोसरी टरफ पाकिस्तान है कुल आबादी 23 करोड 23 करोडों भूख से बलग पे दिखाई देते हैं जो लोग पाकिस्तान का रागल आप रहे हैं इनको जाना चाहिए पाकिस्तान पाकिस्तान में कोई इनको भीग भी नहीं देगा भीग भी नहीं देगा पकिस्तान में कोई बैन और भाईयो असी करोड लोग फिरी में रसन साथ करोड लोगों को पांच लाख रुपे की प्रतिवर्स आयुस्मान भारत की काड़ की सुद्धा और मोदी जी ने कहा है कि चार जून को जब फिर एक बार मोदी सरकार बनेगी तो सत्तर वर्स से उपर की प्रतेक भुजरुग को प्रतिवर्स पांच लाख रुपे की सुद्धे बीमा फिरी में उप्लब्द करवाएंगे बेन और भाईयों पचास करोड़ लोगों की जंदने कौन खोले गए देश के अंदर बारा करोड़ किसानों को किसान सम्मान निदी का लाप रप्राप्त हो रहा है बारा करोड़ गरीबों के घर में सोचाले बन गए हैं दस करोड़ गरीबों के लिए उज्जला योजना का कनेक्शन और उत्तरब्देश में तो हमने विवस्ता किये है कि होली और तिपावली के उसर पर एक एक भरावा सिलेंडर इन परिवारों को फ्री में उप्लब्द करवाने का काम करेंगे बैन और भाईयों चार करोड़ गरीबों के मक्तान बन गए हैं और मैं आपको इस बात के लिए कह रहा हूँ आप आस्वस्त करिए चार जून को जब मोदी जी तीसरी बार प्रदान मंत्री बनेंगे तो जितने गरीब होंगे जिनके पास कच्चे मक्तान होंगे एक खपड़े के मक्तान होंगे या जोपड़ी होगी जिनको आवास नहीं मिल पाया है गरीब हैं गरीबी रेखा से नीचे जीवन्यापन करते हैं उन लोगों को एक एक आवास उत्लब्द करवाने का कारिया भारती जंच्छा पार्टी की सरकार करेंगी एक तरफ सम्मान प्रफ स्वाइब और वैन और वायों साथपात विकास भी है और गरीबों का कल्यान भी है और अयोध्या धाम में वग्वान राम का भव्य मंद्र के लिर्मान का काम भी है आप मैंसे कितने लोग अयोध्या गये हैं इदर मैं यहां की बिदाया केट की सिंग से कहूंगा कि चुनाओं के बाद एक बार बांस्ती की लोगों को ले जा करके अयोध्या धाम का दर्शन जरूर करवा जाते बैन और भाईयों आप मुझे बताओ क्या आयोध्या में भवान राम का मंदिर का ये कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी के लोग करा पाते क्या अरे राम भक्त पर बोली चलाने वाले लोग है ये आतंग बातियों का समर्बशन करते उनके पैरो का रहें ये राम भक्त पर नहीं ये तो राम द्रोयों के साथ इन राम भक्तों के साथ नहीं और इसलिए बेनौर वायो अयोध्या में अगर आप चाहेंगे आपको लगे का अयोध्या धाम तो फिर से त्रेता युद्धी अयोध्या आगई प्रवुराम की किरपा साथ अयोध्या धाम पर हम सब पर बरस रही है ये सभी काम के वल भारती जंता पार्टी कर सकती है लेकिन दूसरी طरब कांग्रेस और समाजवादी पार्टी का युद्य गडवंदन है बेन और वायो ये गडवंदन कहता है मिल करकी लडेंगे चनाव जीतेंगे तो मिल करके लूटेंगे और चनाव हारेंगे चार जुर्न को फिर कि दोस्ती खंड-खंड में ग्युभक्त हो जाएगी जूत का सहारा ले रहे हैं आज ये कह रहे हैं जूत मोरते हैं कित्ता मंगड़न का सत्थ बोलते हैं कहते हैं कि बीजेपी अगर सत्ता में आजाएगी तो सम्हेधान वगद देगी समिदान को स्कुरोच समान भारती जनता पाल्टी करती है बावा साथ इम्राव मेट करके पंजुतीर्द मोदी जी ने बनाए ये असत्य वाचन जो इनके दारा हो रहा है केवल इसलिए जिनते जनता जनारतन को आपस में बाटा जा सके विकास के मुद्दे से ध्यान अटाया जा सके गरीब कल्यानकारी मुद्दों से ध्यान अटाया जा सके सुरक्सा जैसे मुद्दों से ध्यान अटाया जा सके और गरीबों के उत्थान के लिए मोदी जी के लित्रत में जो काम हो रहा है इससे ध्यान अटाया जा सके वैन और वाईयों हम सब प्याद रखना होगा कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी का घोषना पत्र कहता है कि सत्ता में आएंगे तो OBC और SC का आरक्साण ये मुसलमानों को बांटने का काम करेंगे क्या अब इसको श्विकार करेंगे क्या क्या इसको श्विकार करेंगे क्या लेकिन ये लोग इस्तरारत में लगें है इनका घोषना पत्र कहता है कि अगर सत्ता में आएंगे तो तालिब यानि प्रस्टनल लॉगों करेंगे प्रस्टनल लॉग का मतलब जानते हैं अब प्रस्टनल लॉग का मतलब तालिबानी सासन बेटी स्कूल नहीं जा पाएगी मैलाएं बाजार नहीं जा पाएगी मैलाएं घर के बाहर नहीं निकल पाएगी बुरका पैन करके घर के अंदर दुबकना पड़ेगा भारत के अंदर सर्या कानून लागो करने का कुछ प्रियासे समाजवादी पार्टिय और कॉंग्रेस के लोग करना चाते हैं भारती चन्ता पार्टिय इसको एक सरे से खारिज करती है और इसका विरोध करती है और मैं इसी लिए कहने के लिए आना हूँ